लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें कि अपरेट्स करें खुद्ध को कर गुलंद इतना कि हर तरदीर से पहले खुद्ध पूछे पता तेरी रजा क्या है जीती रहो बेटी भगवान हमेशा सुक्य रखी दीवान जी जी आज राज का खाना आप सब हमारे साथ खाएंगे जैसे हां कि हमाराज दादा जी दादा जी हम मुनी और संकर भया की घर पे खिलने जाएं आँ बेटे जाएं जुरु लक्षमी बच्चों को लेके घर जाओ चलो बच्चों दीवान जी जी वो हर साल की तरह आपने आज जी हमाराज हर साल की तरह मिठाईया अनाज रूपिया सब गरीबों में पार दिया नमस्टे बन जी चलो दीवान जी जी हमारी दिवियत आज फिर कुछ लक्षर साब आते ही होंगे महाराज तुन्हें यहां किसने बुलाया महाराज बहुत दिन हो गया आपके दर्शन की हुगे इसलिए सोचा कि मैं आपके चरण चुकर मतलब की बात करो वीर पड़ता दीवान जी आप जरा दीवान जी यहीं रहेंगे शमाकना महाराज आप ही की शिक्षा है कि मालिकों की बाचीत की दौरान नौकरों का होना उचित नहीं हम समझते हैं रवीर परताब सिंग तुम क्या बात करने आयो हो लेकिन हमारा फैसला अटल है यही तो अफसोस की बात है महाराज क्या आप जैसे इंसाफ पसंद महाराज के हातों इतनी बड़ी नाइंसाफी हो कैसे गई आपने अपनी सारी जादाद अपने पोते के नाम कर दी हम माना कि हम आपके अपने बेटे ना सही लेकिन आपके भाई के बेटे तो हैं गुम फिर के हमारी रगों में भी तो आपी का खुन दौर रहा है महाराज लेकिन तुमने उस खुन की कभी को इज़त नहीं की अपने काले करतूतों से तुमने हमारे ठाक और खांदान के नाम पर जो बन्दामी का दाव लगाया है उसे हम कभी माफ नहीं करेंगे तुम्हारे गंदे कारनामों ने हमें मजबूर कर दिया है कि हम तुम्हें अपने जिसमों का एक सड़ा हुआई सा समझ कर काट प्रेकी तुम्हें अभी हाँ से कूटी कोडी भी नहीं मिलेगी तुम जा सकते हो गेट आउट हाँ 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 एस से महराज हस्ते आप दिल के मुरीज हैं उचा बोलेंगे तो ये बुड़ा कमजोर पेड डुड़क जाएगा और अभी तो में इस पेड़ से बहुत सारे फ़ल खाने है हना के आपने तमाम फ़ल एक एक करके अपने पोते राजकुमार अनिल के नाम वसियत नामे में लिखती है तुम्हें कैसे मालूब? आपके उस वसियत नामे के जरीए मतलब? मतलब यह कि आपको वसियत नामा इस वक्त आपकी तिजोरी में नहीं बलके इस खाक्सार की जेब में रखा हुआ है नमूना पेश करूँ यह रहा आई यह देख लीजिए इस पे दस्तकद आप ही के हैं या किसी और के हैं? यह क्या कर रहे हो? अभी तो सिर्फ राज कुमार के नाम का वसियत नामा जला रहा हूं महराज वीर पढ़ता आप रहे हैं? हाँ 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 आईस्ते महराज आस्ते आप दिल के मरीज हैं आपको ज्यादा चीखना चिलाना नहीं चाहिए आराम से बैठिए आपके बेटे और आपकी बहु की कार एक्सिडन के मौत के बाद इस तमाम जाइदाद और खजाने के अब दो ही वारिस बचे हैं कौन? एक आपका पोता राज कुमार अनिल परताब और दूसरे हम ठाकर वीर परताब यह मत भूलो वीर परताब के हम अभी जिन्दा है जानता हूँ माराज लेकिन दिल के मरीज की सांस रुकने में वक्त ही कितना लगता है तुम्हारा मतलब ने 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 मेरा मतलब वो नहीं जो आप समझ रहे हैं मेरा मतलब वो है जो आप नहीं समझ रहे हैं हमारा मतलब है कि आपका पोता उस बिचारे की जान ही कितनी है मच्छरों मक्ही की तरह तो क्या तुम हमारे पोते की जान लेना चाहते हो हम जान क्यूं लेंगे हम तो को नक्षा लेंगे जो करोणों के खजाने का रास्ता बताता है खजाने का रास्ता वो जवाहिरात वो हीरे, वो मोती, अरे, आपके माथे पर तो अभी इसे मोती चमकने लगे, पहले हम इन्हें तो जरा समेट लें, थोड़ी देर बाद आके समेट दें, हाँ? ओ, रग्षर साब, येस, स्वारी, महाराज के इंजेक्शन का वक्त हो गया, हम आपके बड़े अभारी हैं कि आप हमारे महाराज की इतनी जिम्मेदारी से देख भाल करें, बवान इनका साह हमेश हमेश हमारे सर पर सलामत रखी, वैसे डॉक्षर साब, चेक अप करने में दस-एक मिनिट तो लग जाएंगे, लग्षर साब, चेक अप करने में दस-एक म दीवान जी सुना आपने, मैंने सब सुन लिया है महाराज, आप बिलकुल चिंता मत कीजिए, आप हमारे पूद्रे को लेकर कहीं दूर निकल जाईए, महाराज मैं वच्छन देता हूँ, अपने जान पर खेल कर राजकुमार के इफाज़त करूगा, हमें पूरा भरोसा है और आप ये खदाने का नक्षा भी ले लिजे, वीर परताब के आने से पहले आप राजकुमार को लेकर भाग आईए, आप चिंता मत कीजिए महाराज, आपके इच्छा के अनुसार आपकी दौलत का सही इस्तमाल होगा, लेकिन आप अपना ख्याल रखिये, आप मेरी बिल दीवान जी अंदर है, जे, ओ नो, दीवान जी, दीवान जी, महाराज, दीवान जी गाए, अरगे, लक्ष्मी, लक्ष्मी, क्या बात है, आप इतने परिशान कियो है, देखो, राजकुमार की जान खत्रे में, उनने लेकर हमें यहां से फौरण निकलना है, बच्छी आप जिकाना है, वो बाहर खेल रहे हैं, तुमने जल्दी से तयार करो, तुम भी तयार हो जाओ, मैं आपी आया, मुन्ने, शंकर, जल्दी सा आजाओ, नहीं हम लोग खेल वें, बाद में खेलना है, जल्दी आजाओ, नहीं राजकुमार, इस लॉकेट को सदा पहने रखिए, क्यों, क्योंकि यह हमारे महराज याने आपके दादा जी का आशिरवाद है आपके लिए, शंकर बेटे, इस लॉकेट को तुम भी सदा पहने रखना, अच्छा पिजाजी, लेकिन यह सब क्या, यह सब मैं तुम्हें बा दीवान जी, दीवान जी, दीवान जी, यह, यह तुम्हेरे दिवान का है, मालूम ने, बोल का है, नदी किनारे, नदी किनारे, दिवान सरदारी लाल, हम तुझे नहीं चोड़ेंगे, अजय है? खाक उरके आने से पहले, वो बैट का नदी पार कर लेते हैं खाक उरक उरक आने से पहले हम उस ट्रालिय में बैट का नदी पार कर लेते हैं मैं राजकुमार को ले के आता हूँ चलिए राजकुमार, आउ मनी आंके ताजी आנंके पका की आंके पका की आंके ताजकुमार के वह राजकुमार की इंक्पार अिम्या! SUPER Dिंवे हैं! थिम्यार की! बाजकार आए, आए! आए, मा! याई! आ, आए! प्याँ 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 झुश प्याँ प्याँ तया नहां हो! अणैन आओ!! जाकत मों बने मजिनी परगर्जा के सा— आप शेण आज़ा! आता हो!!! वो जणायया! विंगीया!!! इलमयारे एँप जालो बत्टा के!!! आरे यह देखो पत्छो पत्छो बत्चो अए बहर भाईया! यह तो किसी बड़े घर का लगता है, पहले देख तो तो जिर जिन्दा है के नहीं, डेख तो जिन्दा है, जिन्दा है, अरो तो पहले बैटिजीशा बाद लेके चलो चलो बबी तुम खाना वाजी अच्छा बगाती हुआ कितनी बार कहा हर वक्त तारीफे मत किया किये क्यों जूटी लगती है मैं यह प्लेटे साफ करके आती हूं आप तर डबों में सामार सुनिये सुनिये जल्दी आईए ना इधर कब आता बई देखे देखे पानी में बच्ची है मैं देखता हूं कि अधर इसके तो सांस चल ली है तो फिर इसे जल्दी से डॉक्टर के पास ले चलते हैं तुम इसे उठाओ जब तर मैं कार लेका आए तो आप जल्दी से कार लेकाई यह है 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 हुआ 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 यह तेरा कैसानिया है भगवन सब कुछ खत्म कर दिया पती छेल लिया बैटी पिछड़ गई सब हुआ सब कुछ हुआ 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 अ मा, मा, अरे, ओ, उस सुसरे दिलू ने तो हमारी जान ही निकल दी थी, कहता था कि तेरी मा की तबेद बहुत खराब है, ऐसा नहीं बोलता, तो तो इस तरह भागा-भागा कैसा आता, मैंने तुझे खास काम के लिए बुलाया है, क्या है मा, लड़की के पिता है, तुरह मेरा कान तो चोड़ मा, चल अंदर, चलता हूँ बाबा, चलता हूँ मैं अभी लाती हूँ हम भी अभी आये मा, अरे मा, तु ये क्या कर रही है, हमारी बात तो सुनो, अरे मा, हमारी बात तो सुनो अरे बहुत तेरी सुनली, हाँ, अब तुझे मेरी सुनने पड़ेगी, समझा मा, अरे तु, लिजे पंडिजी तेशिव जी माराज, मेरी कुंडली मत मिलाना बेहन जी, यह कंडली तो आपने किसी कन्या की दे दी मुझे ओ। ये शंकर की बेहन की कुंडली होगी लेकिन वह इस दुनिया में पहाँ मैं आपको शंकर की कुंडली लाकर देती हूँ यह कैसी हो सकता है इस कन्या को कुछ नहीं हो सकता। ये कन्या तो जिन्दा है। ये कैसे हो सकता है पंडीची। पंडीची क्या आपको पुरा ओश्यास है। फिर से देखेना चितरा। अब ये मुझे बताईए कि चार वर्ष की आईउ में इस बच्ची को पानी से कष्ट हुआ था हाँ पंडित जी लेकिन ग्रहों के इसाब से जानका कोई दर नहीं क्या ये सचे पंडित जी सच मैं तो ये भी बताए देता हूं कि वो डक्षिन दिशा के किसी बहुत बड़े शायर में बहुत बड़े घर में पल रही है अगर हमारा क्या जूट हो तो हम पंडिताई छोड़ देंगे बेटे इसका मतलब है मेरी बेटी जिंदा है तो हमारे आनिल भाईया भी जिंदा होंगे पंडी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद लेकिन बेटे कुंडली तो देते जाओ अब मुझे कुछ नहीं सुचता मैं शहर जाओंगा मैं शहर जा रहा हूं सुनो बेटे सुनो सुनो जंकर अरे मां तु चिंता मत कर हम शहर जाकर उस शैतान को ढूड़ेंगे जिसने हमारे पिता जी की हत्या की और शिव जी की सौगन हम उसे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे लेकिन तु उसे पहचानेगा कैसे अरे मां पहचानूंगा कैसे नहीं तुन यह देख, यह देख बढ़े, तु इससे पहले, शायदे लॉकेट दरके तुझे पहचा ले नहीं, क्या हुआ राजा उस्ताथ, फिर वही आज सपना देखा क्या, हाँ कमाला यार, तो एकी सपना रोज कैसे दख लेता है, सपना नहीं यार, कुछ थुदली सी, बिखरी सी तस्वीरों के टुकडे हैं, समझ में नहीं आता के, पूरी तस्वीर क्या हो, क्यों बार-बार मेरे दिमाग को नोष्ती रहते हैं, अरे सपने सपने होते हैं, राजा उस् कि सपने तुम्हारा नाम है ने दुआ ना सलाम सीधा नाम क्या का मैं तुम्हें ठाक वीर परताब सिंग ने बोलाया है ठाक वीर परताब से ठीक उनसे कहतो राज अकल आएगा प्रागर साप का हुकम टाला नहीं जा सकता राजा तुम्हें अभी और इसी वक्त लेकर जाएंगे जाना पड़ेगा जीधे से नहीं चलोगे तो खटिया से बांग के ले जाएंगे तब तो जाना ही पड़ेगा जले अब अब ज़ियो नहीं जह वहां से अरे बहर वाले रसी लाना अभी ला अब तर चल ज़र लेटो लेटो, राजा उस्तार रस्ती, बांधो, चल्दी करो, उठाओ, चल्व, यह सब क्या है, हमने तो तुम्हे राजा लाने को कहा था, राजा भी हादिर है ठागुर साहब, यह सब तुमने, कुछ बत्तमीजी पर उतर आये थे, इसलिए थोड़ी सी तमीज सिखानी पड़ी, हाँ, यह लीजे इनका रिवॉल्वर, ऐसे बिल्ले पालेंगे ठागुर साहब, तो किसी दिन आपकी भी खटिया खड़ी हो जाएगी खटिया और मसेरी में बड़ा फर्क होता है राजा, और जब से हम पैदा हुए हमेशा सोने की मसेरी पे सोते आए हैं, और तुम तो जानते हो सोना कितना वजनी होता है, उसे उठाने के लिए इन बाजूं में ताकत चाहिए, है ना, मेरा खैल है आपने मुझे किसी काम के बुलाया था, हाँ, हाँ, आओ, हाँ, बढ़रो, रजा, आज लंडन की फ्लाइट से बहुत ही कीमती हीरा, बंबई लाया जा रहा है, और हमारी इनफॉर्मेशन के मताबिक ये खबर, पुलीस तक पहुँच चुकी है, शायद इसलिए आपने राजा को याद किया है, इक्जेक्टली, और ये है उस हिरा लाने वाले की तस्वीर, हमारा बेटा सुरज परताब सिंग, और हाँ, ये रहा तुमारा एडवांस, लेकिन वो मुझे पहचाने का कैसे, उसके लिए पहचान होगी, तुमारे हाथों मे ये लाल गुलाब के फूलूँगा गुल्दस्ता, ओके यू कन गो, थैंक यू मिस्टर सूरज परताब, मुझे राजा कहते हैं, अरे भई सफर कैसा रहा, सफर बहुत मज़े में रहा दोस, बहुत मज़े में रहा सफर, सिगार, हरे भई हमें नहीं पिलाओगे, ओ शूर शूर, बहुत बढ़िया सिगार है, हाँ, चलिए इसी से सुलगा लेते हैं, है, यह लिए, वो, नहारे पीछे, काला सूट पर ने आदमी खड़ा है, हाथ में मेगजीन लिए, हम, CID का आदमी है, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है, चले, अरे क्या कर रहे रहा, ऐसी एक ही बात है, चलिए, आये, आये, नहीं, आप चलिए, मैं मोरी साइकल पर आथ, ओके, क्या बात है, इकस्पेक्टर, चेकिंग हो रही है, कैसी चेकिंग, स्मगलें के बारे में कुछ इंफोर्मेशन में लीट किया, ड्राइवर, गाड़ उदर लगाओ, आये, मोटर साइकल रोको, राजा, मोटर साइकली दर लगाओ, चेकिंग हो रही है, इंस्टेक्टर सहाब, इंस्टेक्टर सहाब, दास नमडी राजा, नो एंट्री का बाजा मिलाकर भाग गया, स्टेक्टर सहाब, ये लगाए पैक्र वाहाऊचतर सहाब, कि वैंस्टेक्टर स Χाईक्टर सर्फेक्टर लगे कि वैंस्टर लगे fijँ, स्ट्री कक्री शीछ गे भुदारत LErica हमें लग頭 कमेडसी दर्फेक्रね पहाब, सर, मोटर साइकल है या हवाई जास? आप गाहे 860, काहे बराया ना? बराया बराया अरे चाचा चची के इसकी है? इसका नास को देना और उनसे कहना कि जाते समय मुझसे सम्ले मिल के जाए सलाम साब सलाम वो माफ कीज़े दोबने डेर हो गई पुराश्त में ट्रैफिक बहुत थी आपके साब सलाम साब हीरे का है हीरे कौन से हीरे साब हमें बेवकुफ मत समझो तुम ट्राफिक तोड़कर ऐसी नहीं भागे हमें देखकर नो एंट्री में घुझ जाने का मतलब साफ है हीरे तुम्हारे पास है निकालो हीरे साब आप तो खाली पिली हमसे नाराज होते हो अरे माना हमने ट्रैफिक तोड़ा माना हम नो एंट्री में घुझ गए लेकिन हम करते क्या साब आपने दस नंबरी का मैडल जो दे रखा है अगर हम छे बजे टाइम के अंदर यहां नहीं पहुंचते तो आप बिना किसी जुन तुमने हीरे कहा चुपा रखे मैने हिलो मत हरे गया हरे जूते खोलो जूता मैंने कहा जूते खोलो साब आप भी कैसी बाते करते हैं साब हीरे जैसी चीज चुछ जूटे में ठोड़ी से शЭ 캡 right कि जूता है साब एक मिनिट आरम से खुलता हूं साब थो चूता अगर कि अगर तर इस में तो कुछ नहीं निकला अरे अब तो तसलीह हो गई ना साब और और तो और तो कुछ नहीं खोला नहीं साब मैं जाओ साब आपकी अमानत इसमें हीरा नहीं राजा हम जानते हैं पुलीस रिजस्टर में तुम्हारा नाम दस नम्बरियों में है तुम्हें एरपूर्ट सिर्फ इसलिए भेजा गया था कि पुलीस की नजर तुम पर हो और हमारा हीरा असानी से बाहर आजाए और वही हुआ आप खूब सोचते हैं टाकुर साहब सच मुझे ऐसा ही हुआ लेकिन तुम्हें तुम्हारी मजदूरी ज़रूर मिलेगी हीरा हमारा बैटा लेकर आते ही होगा डेडी हाई टेक माई सन कैसे हो ओके सफस्ट प्लास डेडी ये लिजे आपका हीरा आओ वेरे फाइन हीरा का है डेडी हीरा तो कहा है हीरा मेरे पास है ठाकु साहब हीरा लेकिनी तुम्हारे पास कैसे आया मिस्टर सूरज प्रताप सेंग आपने कस्टम में जब सिगार सुलगाया और मुस्कुराये तो मैं उसी वक समझ गया था कि असली हीरा उसी में है आपने सिर्फ बेवकूफ बनाने के लिए उस सिगार मेरी जेब में डाला गी इसलिए सब्सक्राइब या भुजाना या धोका देना राजा को बिल्कुल पसंद नहीं अब राजा कभी आपका काम नहीं करेगा को रोगो के दैयरो राजा पहली मुलाकात से उचान पहचान के लिए होती है कि अब हमें तुम्हारी काबलियत का पता चल गया है आएंदा कभी तुम्हें शिकायत का मुखा नहीं मिलेगा हम दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं रहा हम दोस्ती का मिलेगा हैं अरे? बढ़ेना यहावी माझदाओ जहू! जहू! यह तेरे बाप की जगे तु यहां सो रहा था अरे भाई सो नहीं रहा था भोलना जी को प्रणाम कर रहा था अरे तो वहां जाकर करो ना प्रणाम अरे दर्का क्यों मारता है हां इसली पड़के अरे अरे प्रणाम इस वा वह और दो यह वाँ सब्सक्राइब ही यह वाँ कर दो इस कैसा शैर एक शोर यह हमारी बात कौन्से ने प्रभू हमार तो बस तु ई तू है बस जल्दी से राकाम हो जा है और हम गाव वापस से ले जाएं तेरा लाख लाख शुकर है प्रभू तेरा लाख लाख शुकर है अरे हमारी बोटली चौर अरे का भागते हैं अरे चौर पकड़ो उसको को अरे वीचे को ले मुझको नहीं वीचे वाले को मुझाएं पर लाख सब्सक्राइब शोटीशंटा इनिघ्पधर्शाइब मैं इस मिघ्वार्श आम सब्सक्राइब याज़त जोड़ा प्राइब उट्सानलि है वह स्टूई है? वह स्टू़ एक पाजिविए कर दो पाजिए कर दो टी अजिए इप पिसे माझब प्रिस येस, येस रोको, रोको, खोड़ा रोको, रोको कुट्टा, कुट्टा, अरे जोवी का मालूम हो, पुलिस का जासूस मालूम होता है कुट्टे की हो आपने, क्या समझ के मेरे उफर चाड़ गया थे पांखेडे स्टेडियम, बस, बस, बस इस बीच जबके शिकनदरवक्त, गरबारे छोड़ से गावस कर फूब अगे आए, बहुत अच्छा शॉट लगाया चार रन के लिए गावब और इसके साथ भारत के पहले 100 रन पूरे गावस कर सिकंधर फान जो सनी चले कीश स्कूरिब एस्का करें भुट्ट गयों ? पात्र है था कोई। बुर्मा के टली में तो सुवंफा सिसे पाति हुझ थैंक यू कर गजा वार्या अप्तु कर दिए गजा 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 जाली पर लिए वोटली कैस करो कर राइज कर दो रेख रज heap इंद एक अधिए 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 न्याकर एग अधिए अरे चोड़, मैं तुझे नहीं चोड़ूंगा, फोड़ना भी ने भया, फोड़ना भी नहीं भया, होड़ना भी नहीं भया, भया, हमें पैसे आदमी ते जरुव दह दो, नीशी हो, पकड़ने पकड़ों को इसे पकड़ो चोरी इते की है वो तो तुम्हें पुलिश के शेमें पता चलेगा जानते हो तुमने क्या किया है तुम्हारा अपराद चौर पकड़ना नहीं क्रिकर मैस में हंगामा करना है ट्रैफिक तोड़ना है हां क्या बոला कि हमने कुछ तोड़ा साब तोड नहीं होता होते इस लट की सोगन इस चोर की खोपड़ी तोड़ते पाणी पिलाते हैं पानी पिलाकर फिर मारता है अरे पुलिस टेशन में गुंडा कर दी अरे भाईया बिना किसी वजय के हवालात में बंद कर दिये जाओगे बंद करते जाएंगे तो कर दो बंद हम गाउं के आदमी है ना इसलिए सब लोग हमें अपरादी तहराते हैं इस चोर कोई कुछ नहीं कहता इंस्पेक्टर साब यह विचारा लगता है कि राजा तुम नोटबुक में साइन कर रहा और जाओ यहां से ने मैं तो इतना कह रहा था कि आपके तुमने इसकी पोटली चुराई पोटली नहीं चुरा था तो क्या करता साब कल लगा मेरी मा का ध्यान थो गया क्या तुम्हार इंस्पेक्टर साब कल से मेरी मा की लाश शमशान घाट के बाहर पड़ी जड़ रही है वो लोग मा की लाश को अंदर नहीं लेते किते पैसे लाओ तब वो लोग मेरी मा को जलाएंगे उसका अंतिम संसिकार करेंगे मा का संसिकार करने के लिए मैंने चोरी की यह यह योपीस Mmm ूं चलो हम सब कर तेरी मां का अंतिम संस्कार करेंगे चलिंग की अर्यम्हा चलिए आरे मेरेокиci तु तो कोई महात्मा है मेरे भाईया और यह तो कोई एक बीचारा मालूम होता है इंस्पेक्र साब, चोरी मैंने किये मुझे अंदर लो तो चोरी तुमने की आप मैंने की भाई तो क्या तुम्हारी मा नहीं मरी अरे जब मैं पैदा हुआ ता तब मेरी मा मर गई थी मैं अपनी मा को रोज मारता हूँ इसी तरह जिंदीकी गुजारता हूँ इंस्पेक्र सा मुझे अंदर लो ना आप आप अच्छारत तो दूद कें चोड़ दूगा आप आप का दर्वाजा नहीं मेरा दर्वाजा नहीं कि पुलिस का दर्वादा खोपड़ी है हाई विजय अरे जल्दी से तयार हो जाब पिच्चर जाना है तुम इतने जल्दी आ गई जनाब पूरे तीन बच चुके हैं और आपको जल्दी नजर आता है तीन बच गए जी इसका मतलब पुलीस की डूटी हतम और तुम्हारी यह भी कोई ब्रेक लगाने का तरीका है लॉलीपॉप खिलाने का तरीका है जाओ हम तुम्हें बोलते हैं लॉलीपॉप खाके भी बात नहीं करूगी नहीं सोनिया छोड़ो भी यह गुस्सा अरे बाबा माफ कर दो आयंद ऐसा कभी नहीं होगा अगर तुम चाहो तो मैं कजने कान भी पकड़ लेता हूं तो कि आक तो हसो थान कहां म caution अपने कान पक्रोंगा मेरे नहीं है आक प्राइवा कान पकड़ूगा और जो तुम कहोगी वहason करूँगा नहीं हो सच कहता हूं कि अ सच ही कहे ना, सच ही कहे ना, जो भी कहे ना बाता करो, हमें अपनी दुझे निया बनागे दुलहनी या, हाँ हाँ, जरूर बनाएंगे वे भी कहो, हनी मुमने पे कहा लेके जाओगे हनी, भूल ले जाएंगे चांद पे जाके एश करेंगे शादी को अपनी कैश करेंगे जो भी कहे ना, सच ही कहे ना सच ही कहे ना, जो भी कहे ना कहे यो भी कहे जाखगे भी कहे फास कही उना अपन Whether जाजर्ब कोपलमों से कहो, I love you कहोग, I love you darling, आप के भाह में दिन रात बाठ रहोग, लेटे रहेंगे हम प्यार किया है, करते रहेंगे, तुम पे हमेशा मरते रहेंगे ओ, जो भी कहना, सच ही कहना हम जो कहेंगे, सच ही कहेंगे, सच के सिवा कुछ ना कहेंगे हम जो कहेंगे, सच ही कहेंगे, सच के सिवा कुछ ना कहेंगे राजा उस्ताद खाना, आज अंदर, ला यहां रख दे, चलो भई पहले खाना खा लेते हैं लेकिन मैं जरा हाद होना चाहता हूँ, हाँ उधर, पानी उधर है, इसे पकड़ो, आहा, आहा भई हमारी एक बात मानो, क्या तुम कोई नौकरी क्यों नहीं कर लेते हैं, हाँ, कर लेंगे, लेकिन जो भी काम करेंगे, तुम्हारे साथ ही करेंगे लेकिन तुम काम क्या करते हो, आरे कोई कुछ भी करा ले, हमें तो पैसे से मतलब है, बस कुछ भी करा ले तुम्हारा मतलब है पैसों के लिए कोई तुम्हें चोरी करने के लिए कहेगा वो भी कर लोगे चोरी तो क्या हम तो डाका भी डाल लेंगे तो क्या तुम पैसों के लिए चोरी टकेदी करते हो करनी पड़ती है बड़े भाई कि बंबई है बंबई कुछ दिन यहां रहोगे तो तुम भी सीख जाओगे खाना खाना की बात करते हो हम इस घर का पानी भी नहीं प्याएंगे हम जा रहे हैं अरे भूके प्यासे मर जाओगे इस उसे भूल जाईए आपके कहने पर मैंने उसे बहुत पटाने की कोशिक्री लेकिन वह देहाती है अखड है और फिर हमारे हिसाब से वह कुछ उल्टा ही सोचता है मगर धुन का पका है जिस काम में हाँ डालेगा उसे पूरा करके छोड़ेगा पर हमारे काम के लिए इस ह किवा झांना, ह कि लेकि फिल्टा है मेम सो lassen आई जय प्दार एर एका और पकित बपना क्लिए लंपनांज़ बड़िगन nice अन popular a right कि अपूलावाण! कि अपापजी में अब बट्वा रागया जदी ले चला ना? चल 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 अरे कहा जाता है? यह है ओ साहब साहब आप की धोती? धोती तो हैं धोती तो वहाँ है लेकिन दूम यहाँ है साहब आप मैं गुल बदन आप मैं हूचा मन गुलाबी चहरा लबापे लाली नशेली आँखी यह जुल्फे काली ब्यूटिफुल सुन्दर अंदिल नशे आप मैं गुल बदन आप मैं हूचा मन आप मैं दो आप रहे लुए हसीं ए रात ये बात फिर कहां विए रात मेरा ये था फिर कहां असी ये रात ये बात फिर कहा तेरा ये रात ये साथ फिर कहा जवा दिलों की जवा ये बाते तेरे जहां में कहां ये राते ब्यूटिफुल सुन्दरम दिल नशी आ, ने बुल बदन आ, ने हुच अमन वोगे हुच आख बही ऐसा इंगिन आ, ने हुच भात है कर दो कर दो हे पल दो पल की ये सिंदगी लगी कि पुछा नकर दिल लगी हे पल दो पल की ये सिंदगी लगी पुछा future दिल की, मेरी अताएं तिरी जवानी, बना ले कोई नहीं कहानी, ब्यूटिफुल सुन्दरम दिल नशी आ, आ, में बड़नी, आ, में बुच अननी सनम हया, शरम छोड़ दे, भरम नकर असम तोड़ दे, सनम हया, शरम छोड़ दे भरम नकर असम तोड़ दे, नहूर हूँ मैं, न तू फरिष्टा, है तेरा मेरा बस एक रिष्टा, व्यूटिफुल संदरम दिल नशी बे शरम, लाज नहीं आती, सब के सामने नंगे होता हुए, हैं, तू औरत है या, यह कौन का बार है, बार निका रहते जो हमें किसी ने छुआ तो, हम कोई यहां इसका नंगा नाच देखने नहीं आये थे, हमें इसे भली और समझ कर इसका बटुआ लोटाने आये थे, यह ले तरह बटुआ, इसे उठा कर बाहर फैंक दो, कौन है रहे तू, यहां क्या कर रही है, चल फुट यहां से, बाग। हम तो, खुद सितापूर गाउं से भाग कर आए है, हमा dif कोई भी नहीं है। अरे कमाल है, हम किसी जमाने में सितापूर गाउं की हर लड़क्या अपने पत्ती के साथ सती हो जाती है और तू उसी गाउं से भाग कर आई है? हां हमारा शेड़ AND मामा हमें इक बूड़े के हाथ बेच रहा था हमारी घृष्षत को खत्रा था अरे तो हम कौन सा खत्रा नहीं है इसलिए तो हम दसंबरी के पास आई हैं मतलब क्या देर रहा है मतलब बस्ति वाले करें ते कि दसनबर मकानवाल राजा ही बहीं आपके पर रहा हुई आपके पर चल남 पर तूमें तंकर में और पर मिलता ही नहीं देखिए कि देखिये इस वक्त मैं कहां जाओंगी चाहिए यहां का रहेगी यह कह रहा है ज क्लफू शूर सब्सक्तां परदेशी लड़की दे रहे लेकिन रोती क्यों हो तो और नहीं तो क्या परती आज यहीं सो जाना लेकिन कल सुबह दरूर चली जाना समझी तुछ से कुछ निगा मैंने और देख अंदर से दर्वाजा बन कर लेना मेम साब मेम साब इन्हें होश आ गया है यह क्या है घबराइए मत छोटा सा फ्राक्चर है लेकिन लेकिन हम यहां कैसे आप साड़क पर बेहोश पड़े थे हम उठा लाएं वैसे हुआ क्या था कोई एक्सिडेंट नई जी एक औरत का सड़क पर बटवा गिर गया था हमने उठा लिया वापस लोटाने के लिए उसकी पीछे भागे वह होटल में गुज गई हम उसकी पीछे गुज गए और जानती हैं हमने क्या देखा क्या देखा चीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीचीची हाँ हम गाव के आदमी हैं ना हमसे देखा न गया मेम साथ एक बात बताएं हाँ अगर हम आपसे न मिलते तो शिव जी की सौगंत हमें शहर की हर और से नफरत हो गई होती कितना फर्क है आप में उसके एक वो भेशरम निरलज और आप इस चार दिवारी में भी परदा क्यों जैसे लज्जा की मुर्ती देवी जैसी बिलकुल देवी जैसी थाकुर साब आप यहीं तुम्हें मुबारक बात देने चला आया तुम शंकर को अपने घर ले आई हमें तुम्हारी यह चाल पसंद आई है यह पाजेव यह गुंगड हम समझते हैं कि वेपरदे की से नफरत करने वाले परदे की ओड़ से जल्दी घायल हो जाते हैं है ना खैर कहां तक काम मैं अभी मिली अभी तो शुरुआ थे ठाकुर साथ मैंने चाहते कि जल्बाजी में कोई गरबढ हो जाए मतलब मैं उसका थपड अभी तक भूली नहीं और फिर ऐसे सीधे आदमी को काबू करके आप तक पहुंचाने में वक्त तो लगेगा हाँ वक्त तो लगेगा लेकिन शालू मेरे एक बात याद रखना कि वक्त को आदमी का गुलाम होना चाहिए आदमी को वक्त का गुलाम नहीं म मेरा मतलब समझ गी ना जी गुर्ट फिर हम चलते हैं गुट लग अरे सबसे चल गई कि अरे यह राने की बच्ची अरे यह सब क्या है खट्या खड़ी करके रख दूँगा तुम्हारी यह कोई लोटा रखनी की जगा है अरे अरे बड़ा मैं क्या हुआ हाँ जल गया चोड़ो मेरा हाथ और सुना कल से मेरा यह लुंगी कुर्था नहीं पहनना यह लो तुमा अब अधनेरे में क्यों बैठी है ऐसी है अच्छा कि आपने उजला कर दिया राधा कह रही थी कि आपकी तब्याट ठीक नहीं है क्या हुआ कुछ नहीं पाव में मूच आगी अरे तो आपने हमें पहले क्यों नहीं बताया राधा वो छोड़े टब में गरम पानी डाल कर नमग मिला कर ले आओ जी लाती हो आप क्यों तकलिफ कर रहें जरा सी मौची तो है जरा सी बात में ज्यादा हो जाती है आप चिंता न कीजिए आपका सारा दर्थ अभी निकल जाएगा अब देखिए दर्थ कैसे भाग जाता है क्यों कैसे लगदा है अछा लग रहा है न हाँ गरम पानी की तासीरी ऐसी है तासीर तो आपके हातों की आप बस कीजिए लिए ज़राख और नहीं अब दर्थ सब्थ नहीं है कुछ दिर पाउं गरम पानी में रखिये, सुबह तक आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे अच्छा हम चलते है हलो, जी मैं शालू बोल रही हूँ जी नी मैं आज भी डांसने कर पाऊंगी जैसे मैं ठीक होंगी मैं आपको इंफॉर्ब कर दोंगी जी कितना फर्क है आपने और इस एक वो निरलज, बेशरम और आप जैसे लज्जा की मुर्टी बिल्कुल देवी जैसे ओ थैंक गॉड, यूर अल्राइट मुझे ख़बर मिली थी कि आपकी तब यह ठीक नहीं हाँ, लेकिन अब ठीक हो गुड थैंक यू अंदर आने के लिए नहीं कहेंगी हाँ, हाँ, आईए अरे, यह के किया आपने ओ, सॉर्य नेवर माइंट, नेवर माइंट, चलिए अब इन फूलों की तक्दीर समार दे जाए तक्दीरें इतनी आसानी से नहीं सवरते, मिस्टर सूरज हमने भी दुनिया देखी है, शायलो जी तरह तरह की फूलों को खरीब से देखा है, सूंगा है और फैंक दिया है इसलिए कि कोई फूल इतना खुश्बुदार नहीं मिला जो जिन्दगी भर महग दे सके जैसा कि आप मैं अपनी दोस्ती का हाथ आपकी तरफ बढ़ाना चाहता हूं और यह है मेरी दोस्ती का पहला तौफ़ा तो आप चाहती है कि मैं अपने हाथों से आपको पहना दू मिस्टर सूरज, मुझे लगता है आपको कुछ गलत वहमी हुई है जिस टाइप की लड़की आप मुझे समझ रहे हैं, मैं वो नहीं हूँ एक्जिटली, मैं भी उस टाइप का नहीं हूँ यानि कि हम दोनों का टाइप एक ही है गेट आउट मैं शालू मेरा ख्याल है कि आप जानती होंगी कि यह घर मेरे बाप का है जानती हूँ तो फिर यह भी जानती होंगी कि आप हमारे होटल की एक मामूनी सी कैबरे डांसर हैं डांसर हूँ, कोई वैश्या नहीं और यह मत भूलो कि वैश्या की कोठे पर भी एक कोना ऐसा होता है जो मंदर से ज्यादा पवित्र होता है अब परदा करने की कोई जरुत लिया हमने सब देख लिया, सब सुन लिया और सब समझ लिया ऐसे दूश लोगों की बीच अपनी इज़त बचाए रखना आप सच मुझ धन्ये आप देवी का रूप हैं हमने आपसे नफरत की, आपके मुपर थपड मारा और आप हमें घर ले आएं, हमारी सेवा की आपका हम पर बहुत बड़ा उपकार है मेम साथ किसका किस पर उपकार है शंकर ये तो भगवानी जानता है आप ठीक कहती मेम साथ लेकिन जिन्दगी में कभी हम आपके काम आ सके तो भोले नात की सोगन हम जान देने से पीछे नहीं यह देंगे अच्छा अब हम चलते हैं एक बात कहीं मेम साथ इतनी बड़ी दुनिया में आप अकेली आप शादी क्यों नहीं कर ली की मुझे से लड़की से कौन करेगा शादी क्यों, क्यों नहीं करेगा आप में किस बात की कमी है अप आप के बात सुन्दरता है अच्छा चयरित रहे और कित अच्छा दिल है आपके पाद फिर भी , मैं क्याप्LPरी डांसर हूं तो क्या हुआ तुम करओगी मुसे शादे करने एम Benjamin सांध हम तो गाऊं के आदमी आर्फिर हम सन नोба कब nachлагा कातल को सुख्छ वधा कौनंग् humour हमें अपने अनिल भाया को धूदे हम और नित्त सांध्यक्र अपना थैक मिंसाभ सफ्छ रोख बहुत पूर्स कुरे से बहुत हैं की शंकल हम इम्जाब भगवान करे कि तुम अपने मकसद में जल्दी काम्याब हो जाओ बार बार कहने के बावजूद ये लोग फुट पाज पर डुकाने लगाने से बाज नहीं आते इस बार इनका सारा समान उठा कर ले चलो आज ऐसे होगा साब अरे भाई कैसे दिये ? पंदारा पंदारा पैसे दो दे दो लो अरे अपने पैसे को लेते जाओ अरे रे अरे वो सर्भीन खीन के ले जाएगी अरे श्यलिल्द खेच ile अरे हम मेंची पैल्दी वाले आबे हाट। तेरी मुदुभी पालती की आल्टी की ऐसी की तैसी। क्या आपम बोले। हैूँ ! यह चड़े हैूँ ! चुर्ड़ो हमने लुद। को मारा और आप हमी को पपड़रे है। पुलीश करें चलो होता। तो अब तुमने सरकारी आदमियों वे भी हात उठाना शुरू कर दिया। मैं क्या मालूम था साब के वो ऑल्टी पाल्टी क्या। मुंस्पाल्टी के लोग थे वो गरीबों को लूट रहे थे साब हमने तो लट उठा लिया तो लट महराज आप गाउं वापस को नहीं चले जाते देखा साब अब पुलिस वालों को हाथ जोड़ना ही बाकी रह गया है अगर आप लोग अपना काम बराबर करते तो हमें शहर करते चले जाए यह भी को इंसाफ है भाई तुम कहीं सुरजपुर के दिवान सरदार हिलाल के बात तो नहीं कर रहे हैं तुम उनके बेटे हो उनके बेटे हैं बेटा उस वक्त तुम्हारे पिता मरे नहीं थे क्या मरे नहीं थे हमें अच्छी तरह याद है हमारी डूटी इस वक्त उसी इलाके में थी और तुम्हारे पिता को अस्पताल ले जाया गया उनका ओप्रेशन करवाया गया और वो बिल्कुल ठीक हो गय थे पता नहीं एक दिन अचानक वो अस्पताल से गायव हो गए पूलिस ने बहुत तलाश किया लेकिन आज तक उनका पता नहीं चला गायब हो गए उनका पता नहीं चला घबराओ नहीं बेटा जिस भगवान ने उन्हें बचाया है वो तुम्हें एक न एक दिन से मिला भी देगा हावालदार साहब इसी उमीद से तो हम इस शहर में आये हैं अब तो बस भगवान से एक ही प्रार्थना है कि जल्द से जल्द ह हमारे पिता जी हमें मिल जाए बस और कुछ नहीं चाहिए अरे शालो तुम हमने अभी भी फोन करवाय था तुम्हें बुलबाने के लिए क्यों शंकर क्यों क्यों ख़बर लाई हो जी नहीं फिर कैसा नवा ठाकुर साब मैं आपका काम छोड़ने आई हूं इस यहां लोग काम करने आते हैं काम छोड़ने नहीं आते और तुम तो जानती हूं यहां काम छोड़ने का अंजाम क्या होता है मुझे उसकी परवा नहीं क्या का तुमने तुम्हें मौत की परवा नहीं है नए शालू नए तुमने हमारे साथ बहुत वफादारी से काम किया हम तुम्हें नहीं मारेंगे नेवर एंगे लो दिखो इसे इठाओ पल्टो आगे मेरे भाई की तस्वीर आपके पास तुम अगर चाहोगी तो तुम्हारे भाई को कुछ नहीं होगा इतना होनहार और प्यारा वच्चा जो हर साल अपनी पढ़ाई में फस्ट आता है बड़ा होकर डॉक्टर बन सकता है इंजीनिर बन सकता है लेकिन अगर बड़ा हुआ तो उसकी जिन्दगी तुम्हारे हाथ में है शालू मुझे काम क्या करना है बल्दगत आत्टर अक्दिए आत्युम्हारे ही क्ड़ब आत्यू ये दिवान जी ये बिचारी बिड़ियां आपका बोज उठाते उठाते ठक गई लेकिन आप नहीं ठके हैं पिछले 20 साल में हमने आपको खुबसुरत से खुबसुरत लालच दिये भैनक से भैनक तकलीफे पहुँचाई खजाने के चाहत में हमने आपको मरने नहीं दिया और आपके जिद ने आपको अपनी जिन्दगी जीने नहीं दिया आपने हार नहीं मानी और हम जीत नहीं पाए लेकिन आज, आज हम आपकी इस घटिया जिद और अपनी चाहत की जंग को हमेशा के लिए खत्म करने का फैसला करके आएं ठाकुर, मास और हद्दियों का इस जस्म, अपने मालिक की वफादारी के लिए पत्थर और फौलाद से कम नहीं इसे जलाओगे, जलेगा नहीं, काटओगे, कटेगा नहीं खजाना पाले की जिस खुशी के लिए तुम बरसों से तरस रहे हो हमारे जीते जी, वो खुशी तुमारे चेहरे पर कभी नहीं आएगी जा खुशी तो हम आपके चेहरे पर देखना चाहते हैं दीवान जी आज हम आपको वो तुफा देने जा रहे हैं जिसे पाकर आप खुश होकर हमारी बरसों पुरानी तमन्ना पूरी करने पे मजबूर हो जाएंगे बीस साल पहले आपका खानान आपसे बिछड़ गया था आज बीस साल बाद आपकी अवलाद आपको फिर से मिल जाए तो यकीनी आया ना हमें भी नहीं आ रहा था कि हमारी तकदीर का चमकता हुआ सितारा हमें इस तरह रास्ते पे पड़ा हुआ मिल जाएगा आपकी बेटी हो देगे शायल आपकी इन बुड़ी आँखों में वो रोश्णी बाकी नहीं रही जो अपनी इस बेटी को पहचान सके लेकिन इस लड़की के पास यह तस्वीर है जिससे आपकी आँखों कोई नहीं आपके दिल दुमाग को भी यकीन आजाएगा कि यह आप ही की बेटी है ठक गई हूँ मैं पिताजी आपकी तलाश करते करते कहां कहां नहीं ढूंड आपको यह यह क्या हालत बना रखिया आपने कि यह आपकी क्या हालत होगी पिछडे हूँ को मिलाने का इनाम तो देजिए दीवाण जी बेटी के साथ पूरा परिवार मिल जाएगा दिवाण लेकिन उससे पहले तुझे उसकी ख्वीमत चुका नहीं होगी खजाना तुझे नहीं मिलेगा ठकुर खजाना तुझे देना पड़ेगा दिवान. देना पड़ेगा. नई? भीमा! बिधाजी! चोड़ो बिधाजी! मेरी पैस्ताइब। बेटी! बेटी! मेरी बेटी! अज फिर तुम्हारा नाटक बेकार हो गया तीवान सरदारी लाल एक नाएक दिन तुझको खजाना देना होगा क्योंकि मेरे जल्म के ताकत अभी खत्म नहीं होई थाकूर तुम मेरे बर्दास की ताकत नहीं जानते तुम्हारे जल्म है तो मेरा भगवान है बोले नाट हमारी बाहों में ऐसी शक्ति भर दो कि कोई हमारा रास्ता न रोख सके चलिए मेम साब हमें लेचलिए वहां जहां अमारे पिता जी कैद है नहीं शंकर वहां जाना अतना असान नहीं है वह जगब बहुत खदरनाक है वहां तुम्हारी यह लाठी नेल चलेगी इ दुश्मन को कमजोर मत समझो तुम नहीं जानते कि उसकी एक इशारे पर कितनी लोग लड़ने माने के लिए तैयार है कितनी बड़ी ताकत है उसके पास लेकिन लेकिन कुछ नहीं ठाकुर तक पहुंचने के लिए हमें दूसरा रास्ते रिख प्यार करना पड़ेगा और दूसरा रास्ता मैं तुम्हें बताऊंगे चलो मेरे साब खुर साब आपका माल गड़ चाकुर साब ये शंकर है यह हमारे साथ काम करेगा करें पर चाकुर साब जो हादमी चोरी चकारी से डरता है एक बार कहकर तो देखो चोरी क्या हम ढाका भी डाल देंगे हमारे साथ काम करने से परिस्तोच लो शंकर या हमेशा जान हतेली पर रखनी पड़ती है हतेली पर तो आप रखते होंगे हम तो उंगली पर रखते हैं और अगर कभी खून करना पड़े तो जब खूनियों की टोली में आ ही गए ठाकुर साहब तो एक क्या दस खून कर देंगे गुड वेरी गुड अच्छा जंकर इसके इलावा और क्या कर सकते हो हुजूर आप एक मौका तो दीजिये बोले नात की कसम हम क्या कर सकते हैं ये तो आपको वक्त ही बताएगा अब अब नहीं की तो शारी होगे लेकिन रानी तुम्हारा नंबर कभ लगेगा अरे अपना तो नंबर ही गलती है क्यों क्यों क्या हुआ रे देखती नहीं तेरा राजा बईयो मुझे तो अंदर सुलाता है और खुद कमरे के बाहर सुलता है अरे वो क्या सोईगा कभी गलती से हाथ यहाँ छुजाए तो पशीगा आजा प्रहुत अरे तुम्हारी शोले तो जवानी को देखकर तो बड़े-बड़े राजों को भी पतीना आ जाए और वो अपने राजा बागू अरे वो तो पिद्दारा इस मामले में पेलकुल मु कशमा मेरि मां कर लें, आप लिए तो न till का थैनी, यह एब हुआ थाजोंगा मुझे भिःना आप लगा तो मुझे होनु कि अध्यक्र के दशाओतीनल अरे वो एपसBye Style यह यह भी अंदर सौंगए ना तो सबसेुख две रहे रहे यह क्या करे दर्माजों कियों बंद कर रहे हो वह क्या है कि मुझे बड़ी शर्म आती है हाथ से हाथ छुजाए न तो पसीने आंने लगते है ने ने जाती कहा है बैट इधर इधार यह क्या इधर आ इधर आ, पहले यह बता तुम यहां अपनी मर्जी से आये थी ना इस घर को अपना घर समझती है अपनी मर्जी से मेरे लिए खाना बनाती है अपनी मर्जी से यहां अंदर सोती है अपनी मर्जी से यहाै ? मुझे अपना समझती है अपनी मर्जी से ? हाँ तो फर मुझे प्यार भी कृने देगी? हाँ हाँ , क्याALLY ? प्यार ? नहीं नहीं प्यार ऐसे ही थोड़ी करते है तो प्र कैसे करते है ? मुझे नहीं मालून मैं बता हूँ बता हूँ वो तो है सेड़ शोनी शोनी मेरी जवानी बूली बूली यही कहानी जाने नगी आजा आजार हाने खर जवान तोले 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 का है दिवानी खोले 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 बाते पुरानी ताने नहीं मार बार बार पुठा के लए जवान शोली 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 मेरी जवानी हम तो बोले बाले थे दिल वाले मत वाले थे तूने काली जुलकों में काले बिच्चु पाले थे रब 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 में की करां दिल से तून भी काले थे हम वो दसने वाले थे मेरा दिल पताने को क्या क्या दाने ना ले थे रब में रब में की करां बांतों से कस्ती है आँखों से कस्ती है उपर से हस्ती है शोले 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 मेरी जवानी बोले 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 यही कहानी जाने नहीं आ जाने मन जाओं दोले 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 का है दिवानी गोरे गोरे गाला ओए अखियां वे मिसाला ओए नुखडा चंदा का टुकडा फिर दी जैसी चाला ओए रब मैं रब मैं की करा एक दिन मैं आऊंगा दोली भी लाऊंगा तुझको ले जाऊंगा हाई मैं सकते जाऊंगा शोले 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 सोले मीले जाँँ बोले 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 ये नी कहानी जाने नहीं आज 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 जवान दोले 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 काहे दिवानी खोले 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 बाते पुरानी ताने नहीं मार बार बात उठाके ले जवान शोले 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 मेरी जवानी दोले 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 काहे दिवानी हाँ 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 यहाँ यहाँ बुली कुम जला रहा कुछ नी, कुछ नी वो अपने शंकरी ले वो प्राक्टिस कर रहा तेखिए, कितना चानिशाना हुसका हाँ ठाकुर साब, आपको कुछ चोड़तों नहीं आए ने, ने, शॉलेट माफ कीजिए ठाकुर साब क्या है कि इस बंदूग में सिर्फ छे गोलिया है अगर सातवी गोली होती तो मैं इस डिब्वे को आपकी खोपड़ी पर नहीं गिरने देता सारी, वेरी सारी सारी ये इंग्लिश बोला है वो लिटिल लिटिल शालू टीचिंग आई स्पीकिंग ठाकुर साब, आपका फोल अगर वेरी परताभेर भाई वो हमारे डामन्स का क्या हुआ हाँ तुम्हारे चार क्रोड लेकर हम खोड़ आएंगे कल शाम ठीक चार वजे का सारा घाट पर ओके अच्छ राजा से कहना कि वो इस डिल में हमारे साथ रहेगा ठाकुर साब इस डिल में राजा के क्या जरूरत है आप शंकर को साथ लेजाएंगे न ठाकुर साब आपने हम पर रुपया खर्च किया इतनी ट्रेनिंग दी शंकर यह स्मगलिंग है कोई बच्चों का खेल नहीं है तुम्हीं भी खेलो कुछ दिन और डबे हवा में उड़ाओ वक्त आएगा तो तुम्हीं भी ले जाएंगे राजा राजा क्या बत है तुम्हें ठाकुर साब ने बुलाया है ठाकुर साब ने क्या काम है तुम तो जानते हो काम क्या है कुछ माल इधर से उधर ठीक है तुम लोग चलो मैं आता हूं ओके जाका रहे हो वो कुछ जरूरी काम है देर हो जाएगी घबराना नहीं लेकिन जाका रहे हो तुम्हें हर बात बताने की कोई जरूत नहीं है समझी अटो जाका रहे हो जाका रहे हो मोटर साथे का पीछा कर चलोग है आपने जो मेरी डूटी लगाए थी आज उसका फल भी मिल गया कुछ आदमी राजा के पास मैसेज लेके आये थे लगता है कुछ स्मगलिंग की बात कर रहे थे मैंने पिछा किया तो देखा राजा ठाक और वी पताब सिंग के बंगली में गया है वाइसी इसका मतलब है उन लोगों का स्मगलिंग से कोई तालूख है हलो पोलीस सेशन मुझे एक स्मगलिंग के बारे में पता चला है आप कुन बोल रहे हैं हलो हलो कहां से बात कर रहे हैं आप कल शाम ठीक चार बजे कसारा घट पर चार करोड के हिरों का सौधा हो रहा है अगर आप चाहें तो उन्हें मौके पर ही पकड़ सकते हैं लेकिन तुम समझते क्यों नहीं फॉलीस को फोन करके तुम एपने जान खत्र में डाल दी तुम इतने जल्ख है क्या थी नहीं शालू नहीं अब मैं और इंतजारनहीं कर सकता जब तर खत्रा नहीं लूँगा मैं ठाकुर का विश्वास नहीं चीज सकता और मैं जल से जल्द उसके भरुसे का आदमी बन कर अपने पिताजी को उसकी कैसे छुड़ा लेना चाहता हूं लेकिन लेकिन अगर तुम्हें कुछ हो गया तो अगर इस काम के लिए मेरे जान भी जाती है तो बेशक चली चाहे मुझे उसका कोई गम नहीं बस भागवान से प्रात्र न करो के पुलीस कल ठीक चार बचे वहां पहुंचा है है जूँ भी जो आज वी जूँ यूँ यू यूँ फड़ फ्राइब श्यूब यूद्यू रजे खुड़ यूदध प्राइब प्राइब डिवट्यू रज़ अभी इंचा यूद्यू यह रहे आपके बागी की पैसे डूंट मूव रूम देर रुक जाओ वही पर वरना तुम्हें भी खत्म कर दिया जाएगा पहत्री इसी में है कि तुम अपने आपको कानून के हवाले कर दो अब तुम्हारे लिए हैं से बच कर निकलना मुश्किली नहीं बलकि नाम मुम्किन है घूम कर देखो तुम चारों तरफ पुलिस से घर चुके हो मैं एक इशारे पर सेखो गोलिया एक साथ चल सकती है सोच लो मैं तुम्हें एक मिनट का वक्त देता हूं कि झार्ञारे नहीं थाव कलते है आपका वफादार नोकर शंकर तुम यहां? हा मैं ए राजा पुलिस के हाथ हो उसकी फिकर तुम मत करो बदेश के फुरो खुम साइब अपको थारे तुम पुम पुम अजनको आपको रिये! तुम पुम थारे तुम उसे पुम पुम! तुम झिया! कि देख लिए मैंने का थे ना राजा की फिकर की जरूद नहीं है यह लीजी आप कमाल कर्ड क्यों टाकर साब पुलीस पुलीस बच्छान तो नहीं लिया मैं देखता हूँ नहीं जाकर देखता हूँ आप यह देए करें लिए इंस्पेक्टर साब तुम कि यहां इस लिबाज में काया पलट हो गई ने इंस्पेक्टर साब यह सब कुछ इन देवी जी की कुरूपा से हुआ हैं लेकिन आप यह इसे इंस्पेक्टर साब यह ठाकर साब से मिलने आये, मैंने कहा चू की हूँ, ठाकुर साइब में वह सो रहे हैं, डाकुर साथ ने उन्हें आराम करने के लिक आा था, लेकिन यह ज़िद आये हैं, कहते हैं, मिलकर ही जाओंगा। इंस्पेक्टर साथ, क्या आपका ठाकुर साब से मिलना बहुत जरूरी है? यहां जब तक वो नहीं उड़त मैं इंतिजार करता हूं पुलीस वाले हैं ना जुटी पर आये हैं तो डुटी करके ही जाएंगे आए इंस्पेक्टर साब अरे लेकिन वो ठाकुर साब नाराज हो जाएंगे नहीं शालू मैंने अभी अभी टेलीफून पर ठाकुर साब से शुक्री वो जाग गए हैं आए इंस्पेक्टर साब आए तो अब करके साब इसे मिलने आएं तो यहां चलिए अमधे कर दो है जानता हूं आपकी टब्याच ठीक नहीं है लेकिन मैं अपनी ड्यूटी से मजबूर हूँ आप खड़े क्यों हैं? बैठिये ना मैं एक कार के बारे मैं आपसे पूछने आया हूँ हैं, आप अची ज़रा जानते हैं इस्पेक्टर हम कारों का बिजनस नहीं करते हैं जानता हूँ यह रेजिस्ट्रेशन पुक उसकार में से मिली जो अभी अभी एक स्मग्डिंग रेड में पकड़ी गई लेकिन उससे हमारा क्या तालोक है? तालोक है ठाकर साब इसमें आपका नाम लिखा है हमारा नाम? जी हाँ, MRH 1126 आप भी की कार का नंबर है ना? हमले में लेकिन वो तो कल चोरी हो गई चोरी हो गई? उसकी रिपोर्ट तो की होगी आपने? हाँ की थी बांदरा पॉलीस सेशन में माफ कीजिए गा, मैं आपका फोन इस्तेमाल करता हूँ हलो, बैनरा पॉलीस सेशन? वह आगले? इंस्पेक्टर विजय है, देखो कले कार चोरी होई थी, MRH 1126, रिपोर्ट दर्ज है क्या, ओ, डेक्यो, माफ कीजिए गा, ठगुर साब, आपको तकलीफ दी, गाड़ी की चोरी की रिपोर्ट दर्ज है कोई बात नहीं, इंस्पेक्टर साब, ये बात तो common हो गई आजकल, स्मगलर लोग शेरीफों की गाड़ियां चुराते हैं, स्मगलिंग करते हैं, फिर कहीं भी ले जाके छोड़ देते हैं, फिर हम जैसे शेरीफों को तकलीफ का सामना करना पड़ता है हम सब समझते है, ढगर साब, आजकल जो कुछ भी होता है, शराफत के आर्ड में होता है, कई बार तो स्मगलर हमारे सामने होता है, और हम उसे गिरफतार भी नहीं कर सकते हैं, होता है, कभी-कभी ऐसे भी होता है, सिग्रेट, नो थैंक्यू, बट ब्यूरिफोल सिग्रेट केस, हमें बहुत पसंदा है, लीजे, थैंक्यू, थाकुर साब, बाइ, शंकर, हमें यह जगा फोरण खाली कर दिनी चाहिए, क्यों, इस्पेक्टर सिग्रेट केस पर हमारी ओलियों की निशान ले गया है, उन निशानों को गाड़ी पे मिले, वहर निशान से मिलाएगा, और फिर कभी पुलिस आ सकती हैं आपर, थाकुर साब, वह पुलिस टेशन तक पहुची नहीं पाएगा, क्यों, क्योंकि उसकी जीप में हमने टाइम बॉम लगा दिया है, टॉप एट, टॉप एट, हल्याप, जीप में बॉम है, वाट, हाँ, येट ठाओ, अच्छी नहीं तुमने उस आदमी को बाम रखके देखा और फिर भी ब्लार सोल दिया, नहीं सर, उसमें बाम है, ये तो मुझे तब पता चला, जब मुझे जीप में वो चिठी मिली, लेकिन तुमने बाम निकाला क्यों नहीं? मौखा नहीं मिला सर, और, एनिवे, मेरी जान बचाने का बहुत बहुत शुक्रिया, विजे, लेकिन बाम रखने के साथ साथ ये वार्निंग की चिठी, चिठी लिगना मेरा फर्स था, और बाम लगाना मेरी मजबूरी, जीप उड़ा कर मैं ठाकुर का विश्वास जितना चाहता था, लेकिन आप का उन है, वही शंकर है सर, पिछले 20 साल से ठाकुर ने मेरे पिताजी को गैद कर रखा है, वो मेरे पिताजी से किसी खजाने का राज जाना चाहता है, ओ, I see, लेकिन कहां है तुभारे पिताजी, ये तो मुझे भी नहीं मालूम सर, तो क्या स्मगल की सारी स्मगलिंग एक्रिप्टीज जानते हो, उसके सारे अड़े जानते हो, और ये भी जानते हो को माल का चिपाता है, मैं आपको सब कुछ बता दूगा सर, ठाकुर के सारे अड़े उसका सारा माल पकड़वा दूगा, लेकिन पहले मुझे अपने पिताजी की जान बच ब्लास्ट के साथ, तुम्हारी मौथ हो चुकी है, ओ किसा इंस्पेक्टर विजे, डाइड इन अजी ब्लास्ट, ओ नो, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मेरा विजे जिन्दा है, ओ बिल्कुल जिन्दा है, ओ सारे दिलाज हमेशा जिन्दा रहेगा, तो उसे फिक्र ना करो, ज पिजे तो मैं नो छटके चला गया, तुमनू नो चटी, ओ कुडिया ई mercury ही, ए की हो रहेया है, हाँ, मैं समझ गईया, ओ वाए गुरू, इ की हो गया शुरु, कभी तुम गुरू, तो कभी हम गुरू, अभी तो खेल हुआ है शुरू, अरे-अरे-इज बंई द्ली देख कि नौसे ठागुर साब क्यों शंकर कैसे लगी ये कार तुम्हें ये कार वाल अच्छी है ठागुर साब ये हम तुम्हारे लिए लाएं मेरे लिए हमारी जान बचाने के शुक्रिये में ये चोटा सा नजराना कबूल हो और अगर इसी तरह वफादारिया निभाते रहे तो ह मैं तो उस फुल्प का इंतजार कर रहा हूं जब तु मेरे कदमों में होगा थोड़ी से जगा तुम मेरे लिए भी रख ले ना शालू तुम हां प्लीज इती सी बस तुम्हारी जगह यहां नहीं यहां है अगर तुम्हारा साथ नहों होता ये साथ हमेशा रहेगा ना हमे इसालू हां चलो मंदर चलते हैं अब आज शिवरात्री है महराज अरे मिर दंग बोले दंग दंग और तबला और तबला तक धीन ना धीन धीन हाँ, ताग्गिना धिम्गिन वाँ बुल्या जरा जमके बम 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 बोले बम बोले बम बोले शंकर का भैया कमाल देखो बंग भीतर बराभाँ चाल देखो जरा देखो हमार लटके जटके लटके दन खमरी जबनिया की चाल देखो बम बम बोले शंकर का भैया कमाल देखो बंग भीतर बराभाँ चाल देखो जरा जोर लगा के ये पाथ पाथ जराभाँ हुआ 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 है हुआ है हो रही है दिल में हल चल जहां चाहे हमको ले चल तेरे विन अब जिया जाए ना वो तुम संभालो अपना आचल हो रही हो काहे पागल क्या तुम्हे लाजुदी आये ना करते है प्यार हर प्यार में क्या शरम ओ हमरी इज़त का है ये सवाल देखो दुनिया का तो करो कुछ खयाल देखो जड़ा देखो हमार जड़ा देखो हमार लटीची जटीची सनी खमरी जबनिया की चाल देखो प्यबले शंकर का भैया का माल देखो अंग भीतर बरावाँ चाल देखो हम धाएग धाएग हाँ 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 ह currency हम तो बिन्टे तरके हारे दिल को प्यासा आता ही मारे तु हमी बाहों मिलता हम ले वो भोले भाले हम बेचारे और अभी तक है कुवारे तु जरा होश से काम ले होश को जाने ने पास तु आने ने है इस सक में तुम्हारा चोहार देखो सब जवानी का है ये उबार देखो जरा देखो हमार जरा देखो हमार लटके जटके सन्धिखमरी जवनिया की चाल देखो ये बले शंकर का भईया कमाल देखो बंगा भी तर भड़ा भव चाल देखो जरा देखो हमार लटके जटके सन्धिखमरी जवनिया की चाल देखो अभी तो हम कवारे हैं अभी हम कवारे ने रहेंगे वह ये सब शादी के बाद तो क्या हुआ हम अभी शादी कर लेते हैं देखो ना कितने सारे भगवान है ये शंकर है ये हनुमान है और ये कितने सारे महमान भी है हां कम करेंगई हम्! अभी! हम्! आपी! शादी अखेंगे! वहłos quality that ते आप hopes dollar मैं भोले हम्! एम्! अभी! एम्! बगवरिक! हम्! शादी! करेंगे लेकिन मा का आशिर्वाद लेने के बाद लेकिन मात बाद देखेंगे चांकर शांकर शांकर अपने आपको लगें माजी देखें माजी लग नहीं गया अपने प्लीज मेरी मदद कीजिए इने उठाने में चलिए अब बिल्कुल ठीक है जरा आराम कीजिए यह गोलिया दे देता हूं दो-दो गंटे बाद एक-एक ले लीजिए आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगी अब मैं चलती हूं अरे रही क्या कर रही आप अभी आपने सुना है अने डॉक्टर ने क्या कहा आपको अराम की जरूरत है बस आप प्लीस लेजे रहे नहीं बेटी मुझे जाने दो मैं अपने बेटे को ढूनने आया हूं कहां रहता है अपका बेटा हमें पता बताईए हम उसे यहीं बुला देते हैं आहां मुझे पता दीये पता थो मुझे भी नहीं मालों तो कोई बात नहीं आप यहां रहकर भी अपने बेटे को ढून सकती हैं लाइए मैं आपको गोली दे दूँ एक गोली अब ले लीजी दूसरी दो घंटे के बार अभी चार बज़े हैं चार बज़ गे अरे मुझे तो कलब जाना था अपनी सहली से मिलने के ल अगर मिस्टर मंजीत का फोन आए तो मैं स्विंग पूल पर हूँ मुझे बुलवा लेना शूर थैंक यो वेलकम सोनिय यह फॉन थैंक यू बरी मच अलो हलो मैं सोनिय बोल रही हूं ओ हाय मंजीत तुम आए क्यों नहीं मैं काम में फज़ गया था डार ले क्या तुम चैना करी का सकते हो चैना करी तुम वहां कैसे चले गए बस तुम आजाओ फिर सब बता दूंगा जल्दी पहुंच ज कि अलो सोनिय आने का बहुत बहुत शुक्रिया कौन हो तुम जब से तुम्हें पूल पर नहाते देखा नजरें जम गई सांसें थम गई और दिल ने मुझे मंजीत बनकर तुम्हें फून करने पर मजबूर कर दिया लाओ मेरी चाबी ले जाओ छोड़ो मेरा हाथ हम हाथ थामते हैं तो छोड़ने के लिए नहीं हम तो जिन्दुगी भर के लिए तुम्हें अपना बनाना चाहते हैं हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ शंकर तुम, मैं कहता हूँ चले यहां से यह मेरा अपना मामला है तुम्हारा अपना मामला मैं खुब समझता हूँ थैंक यू वरी मॉच्छ वो सब ठीक है लेकिन ऐसी सुनसान जगह पे तुम अके लिए आई के से मुझे यहां धोके से बुलाए गया आप मेरी थोड़ी सी मदद कर सकेंगे कहिए देखिए आपकी बातों से ऐसा लगा कि आप उसे जानते हैं बस आप मुझे उसका पता दे दीजिए मैं उसे ऐसा मजा चकाऊंगी ऐसा मजा चकाऊंगी कि मेरे पैच हुएगा बेहन जी अरे आप ये सामान लेकर कहा जा रही है अब मैं बिलकुल ठीक हूँ आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं चलती हूँ ऐसे कैसे जानने देंगे हम आपको आईए बैठिये लेकिन बहुत बहुत बेलकुल नहीं मेरी पच्ची बहन जी ये तस्वीर किसकी है हमारी बेटी सोनिया की है सोनिया मेरी खोई हुई बेटी तुझे कहां कहां नहीं ढूंडा कहां कहां तलाश किया भगवाल दिला लाग शुकर है सुनिये क्यों इतनी खपड़ाई कोई है तेंखें क्या कहरे है मैं सच कह रही हूँ बिल्कुल सच कह रही है राखिए के उस दिन को कभी नहीं भूल सकती जब मेरा सारा परिवार पिछड़ गया था तब मुन्नी ये मुन्नी बिल्कुल इतनी से थी जब उन नदी में बह गई लेकिन आप कैसे यकीन से कह सकते हैं कि वोई आपी की बेटी है उसके उसके बायकंदे में एक काला निशान है आप लग चुम क्यों है अब इसकी कसम खाके बोली कि आपने इसको अपनी कोक से जन्म दिया था भाय साथ मैं आपके हाल जोडती हूँ पाउपड़ती हूँ यह सच है कि इसने सोने को जन्म नहीं दिया लेकिन जन्म नहीं दिया तो क्या हुआ क्या 12 साल तक हमने उसे पाला नहीं, माब आपका प्यार नहीं दिया, उसके साथ अपने सपने नहीं सजाए और ये एक दिन में आके कह रहीं कि सोनिया इनकी बेठी एक पल में एक पल में तुम हमारी सारी कुशिया छीनने ना चाहते हूं मैं शीनना नहीं चाहते, मैं तो खोद ममता का दावण फिलाकर आपसे भीग मांगती हूं मेरी बेठी मुझे दे दू, मेरी बेठी मुझे दे दू मेरी सोनिया को मुससे जुदा मत करो, उसके बदल में तुम उससे चो चाह ले लो अगर उसे इस बात कर पता चल गया तो ना जाने लेकिन मैं आपको सोनिया की किसम, उसे इस बात के बार में कुछ मत बताएगा, कुछ मत बताएगा उसे मनी अरे माजी आप? आप के आखों में आशो की है? यही थोड़ी से देल में इतनी सारी खुछिया मिल गए इसी माजी क्या है बेटी की वो यह अपने खोयों बेटी को ढूंडने जा रही थी और मैं यह क्या माजी मैंने कहा था ना आपसे हम सब मिलके आपकी बेटे को ढूंड निकालेंगे भगवान आपको आपकी बेटे से जरूर मिलाएगा आश अंकर आज तुम्हारी लिए बहुत जरूरी काम है यह फटो दोगो यह दिवान सरदारी लाल है यह उसके पतनी यह उसके बच्चे हैं यह सब कहा है दीवान सरदारी लाल हमारी कैद में है और उनका परिवार पता नहीं जिन्दा हैं या मर गए को खबर नहीं लेकिन यह हमारा करोनों का राज चुपाय हुए इसे हमने सक्स सक्स सजा दी भूका रखा प्यासा रखा बीस साल दे अस नमक हराम सुरज की रोशनी नहीं लेकिन राज मीं बताया इसमें ग्वाद दिवान जी, कोई वफादारी सीखे तो आपसे, इमानदारी सीखे तो आपसे, लेकिन शक्र तूम, अपनी जिन्देगी का मकसद भी यही है ठाकुर साब, अपने आप से वफादारी, अपने मालिक से वफादारी, वैसे यह महापुरिश है का? अब्ल म्मादक्यों, बैसे ऑफादारी सीखे र मिले का? मारे से बारल मिले मुफरिश धरी, विखे euro भी यह मिले मेरे से इके तो शुर कुरूरी है थारारी, दियोक्त ऊएयो प्रिजियों हा theatre मेरे से आफारा, लोदएक्ड uh... अनopen है, में? मैं आपका बेटा हूँ शंकर चला जाये आसे और जाके बोल दे उस ठाकुर को हमारी जजबा से खेलना बंद कर दे वो समझता है हमारा परिवार हमारी कमजोरी है हाँ है लेकिन वो कमजोरी हमारी वफादारी के पाउं नहीं डगमगा सकती जा जाके बोल दे उसे हमारी जीते जी उसे खजाना नहीं मिलेगा कभी नहीं मिलेगा मैं खजाने की पीछे नहीं आया हूं पिता जी मेरा खजाना तो आप आप नहीं जानते हम सब अरे हम सब जानते हैं हाकुर कितने भी नातर खेले हम उसके धोके में नहीं आएंगे यह ध याद किजिए तुम भी इस लॉकेट को सदा पहने रखना अच्छा पिता जी शकर पिता जी मेरे पेते पिता जी पिता जी सुन बिटे इस लॉकेट मेराजा साथ के खजाने का आधा नक्षा है हाँ ऐसा ही दूसरा लॉकेट मैंने राजकुमार अनिल के गले में डाला था उस लॉकेट में दूसरा आधा नक्षा है दोनों नक्षे मिलाकर तुम खजाने तक पहुँच सकते हो समझे बेटा ऐसा मत कही पिता ची तुम यह खजाना राजकुमार के हवाले कर देना और उनसे कहए देना कि दीवान में अपना फर्ज पूरा कर दिया नहीं पिताजी आप अपने हाँ तो अपना फर्ज पूरा करेंगे बस थोड़ा सा वक्त और मा को जब पता चलेगा तुह और मा मा कैसी है तेरी अच्छी है अच्छा और मुन्नी सब सब अच्छी है अब हम सब जल्दी से मिल जाएंगे अच्छा अब तुम जल्दी से चले जाना अब ठाकुर को पता नहीं जलने देना जाओ जाओ और अपना ख्याल रखना तुम जल्दी जाओ इसका मतलब है कि शंकर ही दीवान सरदारी लाल का बेटा है कियों शालू मुझे दो पहले से शक्ता रेड़ी मुबारक हो हमारी चाल कामियाब हो गए लेडी इसमें नक्षा नहीं है का नक्षा कौनसा नक्षा अच्छा कौनसा नक्षा इस लॉकेट में राजा साब के खजाने का आधा नक्षा है हाँ ऐसा ही दूसरा लॉकेट मैंने राजकुमार अनिल के गले में डाला था उस लॉकेट में दूसरा आधा नक्षा है दोनों नक्षे मिला कर तुम खजाने तक पहुँच सकते हो समझे बेटा वाह ठाकुर साब वाह आप भी उस बुड़े खुसर्ट दिवान की तरफ बेफकू बन गए उसने मुझे अपना असली बेटा समझ लिया आप भी मुझे उसका बेटा समझ ने लगे ये सब इस लॉकेट की मेरबानी से हुआ है लेकिन ये लॉकेट तुम्हारे पास कैसे है शालू देखने को तो हर नजर देखती है लेकिन क्या देखती है ये अपनी अपनी नजर है ठाकुर साब ने जब मुझे दिवान की तस्विर दिखाई तो आप सबने सिर्फ चेहरे देखिए वो चीज नहीं देखी जो मैंने देखी कौनसी चीज इस बच्चे के गले में पड़ाओ ये लॉकेट ऐसे एक लॉकेट बनाकर मैं दिवान के सामने पहुंच गया और वो मुझे अपना बेटा समझने लगा ये सब इस लॉकेट के कमाल है कि ऐसी ये औरत शंकर की मा है यह नहीं यह उसके गाउं जाके पता करो अब सुना पता चलते हैं में फ़रन खबर कर दें राइट सर शंकर कि शंकर क्या कर रहे हो इस खजाने के नक्षे को आखरी बार देखा हूं क्यों अब हमें इसकी ज़रूत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसका हर निशान हर मोड मेरे दिमाग में छप चुका है मैं जब इसे चाहूं कागस पर उतार सकता हूं कहीं आदा नक्षा उसके हाथ लग जाता तो हमारे लिए खत्रा पैदा हो सकता था तुमने हमारे लिए बड़े से बड़ा खत्रा मोल लिया है राजा मुश्किल से मुश्किल काम तुमारा नाम लेती आसान हो गया लेकिन आज हम तुम्हें एक ऐसा काम सोप रहे हैं जिसमें ना कोई खत्रा है ना मुश्किल है तुम्हें का तलाश करना है कौन है वो उसका नाम और पता तो नहीं मालूम यूँ सब्लो तुम्हारी उमर का होगा उसकी एक निशानी है हमारे पास क्या सब्चर आपकी कोई दुश्मनी है उस आदमी से नहीं नहीं दुश्मनी नहीं हमें प्यार है उसके गले में पड़ेवे उस लॉकेट से क्यों क्या है उस लॉकेट में उस लॉकेट में उस लॉकेट में उस लॉकेट में हमारी खुशिया है आपकी खुशिया है हमारी ख जरूरत है ठाकुर साहब क्योंकि वो आदमी मैं हूँ यह देखिए मिला लिजे से अपने लॉकेट से तुम हमारे खांदान से मैं आपके खांदान से तुम्हारे खांदान का हमारे खांदान पर बहुत बड़ा इस्तान है आज हम उसका बदला चुकाएंगे आज बदला चुकाएंगे उसका आओ आओ मरसाथ अख अख सोना चांदी रूपया इसमें से जतनी चाय तुम दौलत ले सकते हो नहीं ठाकुरसाथ मुझे दौलत नहीं चाहिए मुझे ये बताईए कि मैं कौन हूँ पिछले बीस साल से मैं अपने आप को ढूंड रहा हूँ मुझे कुछ पता नहीं मेरा घर कहां था मेरे माबाप कौन है राजा तुम्हारे खांदान में समसर्फ तुम्हारी मा को जानते थे मेरी मा को जानते थे कहां है मेरी मा ठाकुरसाथ मेरी मा कहां है राजा तुम्हारी मा अपने जमानी की मशूर तवाइफ थी ठाकुर सहाब लेकिन मा कैसी भी हो मा फिर मा होती है नहीं ठाकुर सहाब तवाइफ तवाइफ होती है राजा अपना लॉकेट तो लेते जाओ अरे बिल्गुल मेरे लॉकेट जैसा अरे हां किसने पेख ऐसे मैंने राजा के लॉकेट में से ख़दाने का नक्षा निकाल लिया है डेड़ी गुर्ड चलो नक्षे का अदा हिस्सा तो हमरे हाथ आ गया यह यह आदा हिस्सा है तो उस वह दिवान सरदारी राजने शंकर से क्या का था नक्षे के दो हिस्से करके अलग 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 लाकटों में बंद कर दिये गए हैं अब हमें इस नक्षे का दूसरा हिस्सा तलाश करना है तुम इलों पर नजर खो मैं राज यस मिल कर आता हूं तो राजा तक यह लॉकेट तेरा है भैक देसे शंकर किये लॉकट नहीं दाग है मेरे चनम का गाम है कंद की है मेरे खून की नहीं राजा यह निशानि यह उचछे घृंदान कि तेरे शाहिच जानम की तू राज कु इसे मेरे पिताजी ने तेरे गले में डाला था, इस लोकेट में शाइख खजाने का आदा नक्षा भी था नक्षा? हा राजा, जिसे ठाकुर साब ने अभी निकाल लिया है, ये ठाकुर दूर के रिष्टे में तेरा चाचा भी है, तेरे माबाप की मौत के बाद, तेरे दादाजी से सारा खजाना हासिल करके, ये तुझे भी खतम कर देना चाहता था, इसलिए माराज ने तुझे मेरे तुझे याद नहीं, तेरा वो बच्पन, तुझे याद नहीं, तेरा वो महल जाम खेला करते थी, याद कर राजा, याद कर राखी का वो दिन, जब हम तेरे महल में आये थे, मुन्य ने तेरे हाथ में राखी बांदी थी, और उसके बाद, हम सब खेलने मेरे घर चले गए थे, और फिर अचानक पिताजी आये, और हम सब को नदी की तरफ ले गए, सब ट्रॉली में बैठे अचानक पिताजी थे, कि गुलिया चलने लगी, पिताजी ने ट्रॉली को धका दिया, वेकिर एक गोली पिताजी को लगी और माजी चिक जी आवो ची, वो गोली वो पानी, वो ट्रॉली का गिरना, वो नदी मुझे सब कुछ याद आ गया शंकर, यही वो बिखरी वी तस् सवीर नहीं, यह सच्चाई है, यह सच्चाई है कि तू राजशुमार अनिल है, मेरा, मेरा मुझ भोला भाई, भाई, हा राजा, हाँ, माजी देखो मैं आपके लिए क्या लाई हूँ, यही है मरा चंकर, मेरा बेटा, अरे, इन्हें तो मैं जानती हूँ, इन्होंने में इज़द बचाई थी, यही है मेरा बेटा, और तेरा भाई, कह दीजिए, कब तक यह असलियत छुपी रहेगी, एक ना एक दिन तो इराज खुले गई, ममी यह सब आप क्या कह रही है, बेटी, तुम्हारी असली मा, वो है, मा, मा, हमने तो सरफ तुम्हें पाला है बेटी, लेकिन, इन्होंने तुम्हें चंद दिया है, लेकिन यह सब पीस साल पहले, तुम इनसे बिछड़ गई, और हमें मिल गई, बेटी, पाप, पाप, हलो, आपका शक बिल्कुल ठीक था, वही औरत शंकर की मा है, जो आजकल अपने बेटे से मिलने के लिए पंबई आई हुई, अच्छा तुम्हें काम करो, तुम फॉरान ला जाओ यहां पर, सुरज, जी, तुमारा शक ठीक निकला, शंकर दीवान सरदारी लाल कहीं बेटा है, धाकुर साब, आप से कोई मिलने आए, आप बेठावा आता हूँ, अच्छा जी, पर हाँ, शंकर को पता नहीं चलना जी कि उसका राज हम पर खुल चुका है, फरमाईए, मैं शंकर की बेहन हूँ, और यह हमारी मा है, हम तुमें शंकर भीया से मिलने आ हैं, क्या आप बता सकेंगे कि शंकर भीया कहां मिलेंगे, नीच कमीने, तू नहीं मेरे पती की हत्या की थी, तू नहीं, अरे नहीं बेहन नहीं, हमने आज तक किसी की हत्या नहीं इस लुटा सारे इंदुस्तान में आपको तलाश कते रहे, आपके बेटे को समाल के रखा, आपके पती को समाल के रखा मेरे पती जिन्दा है, आपके पती जिन्दा है कहा है वो लुटा से लुटा स्वाइक लुटा सुमार लुग लगापक्ष लुछ। करना है करना है करना है करना है करना है एक बढेडिया बिटी, बिटिया, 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 आपके भाउ, हमने बेकार कर दिया, एक बार दीवान जी ने यहां से भागने की कोशिश की थी, और तुमें, शुकर करो बेंजी, पैर काटा नहीं सिर्फ बेकार किया है, महरवानी समझो हमारी के बिचनों को बीस साल बात फिर मिला दिया, समझी? आने दे मेरे शंकर को, आने दे, वो भी बहुत जल्द तुम्हारे पास होगा, सुरज, मुझे शंकर चाहिए अभी और इसी वक्त, और सुनो, उसे पता नहीं चलना चाहिए, उसकी मा और बहन हमारे कब्जे में हैं, ओके डैडी, जगर मिला? नहीं, उसकी जगे एक नहीं मुसीबत मिल गई है, क्या बक्ते हो? हाँ डैडी, तीन सरदार हैं, उनके पास हमारे खिलाफ कुछो सबूत मौजूद है, जो कि वो पुलिस में देना चाहते हैं, पुलिस? हाँ, पुलिस, तुम्हें काम करो, उनको कोई भी लाल जाकर किसी भी बहान ही हाले करो, बाकि उनसे हम समझ लेंगे, ओके टेड़, कौन हो तुम लोग, पाई सत्पाल, पाई जस्पाल, पाई, चाहते क्या हो, चाना क्या है, हमने मकान किराय पर लिया है, और वो जो मकान लिया था न जी, वो इंस्पेक्टर विजे का है, इंस्पेक्टर विजे, हमने जी, जिसको आपने जीप में बम लगा के उड़ा दिया था, क्या बखते हो, ओए असी की बखनाय जी, फुन बख्यागी है, डैरी, डैरी विच, तोड़े खिलाफ, बहुत कुछ लिख्या है, क्या लिखा है, लिखा है, ठाकुर वीर सिंग, आप ही है न, ओई खोते हा, तु खोता ही रह गया है, इसमें क्या जूट है, यही बहुत बढ़ते स्मगलर है, है न, अग्ये सुनो, अग्ये सुनो, उसके खिलाफ सबूत इकठे करने के लिए, मैं ठाकुर के बंगले पे जा रहा हूं, मैं जानता हूं, मेरी जान क तुमा खत्रा है, अगर मुझे कुछ हो जाए, तो उसका जिम्मेदार थाकूर वीर प्रताब सिंही होगा, लो पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो, तो तु तुम हमें ब्लैक मेल करने आए हूं, ओ वाई गुरू, थोड़ा बला करे हम तुम मेल करने आए जी मेल, और अगर मेल फेल हो गया, तो आपको जेल हो जाएगी, जी, ओ, खोत या, तुखता था, खोत नहीं रहे गया, एँ, कोई ममुली केस है, जो जेल हो जाएगी, खूनदा केस है, खूनदा केस, सिद्धा ही मुर्गी दा, कुकुडु, कब बोरो, कर दो मैं तुम तिन्यों का कुकुडू, कुकुडू, अरे नहीं माराज, बंदू की नली का रुख मोड़ दो, इससे गोली नहीं चलाना, हम भी कच्ची गोलिया नहीं खेले हुए, अजी, हमें मलूम था के आप बड़े हरामी हैं, लेकिन हम भी कम नहीं, इसल परजाई पहुंच जाएगी पुलिस टेशन है, और तुम सबका हो जाएगा, कुकुरू, कुरू, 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 नेक है छाकुर साइब आपने जिन्दगी में बहुत माल कमाया है और कमाएंगे लेकिन ऐसे अची लोग यहां बार बार नहीं आएंगे और जिब आहीं गए हैं तो आप यह लोग जब आहीं गएं तो फिर ऐसे कैसे जाएंगे कुछ न कुछ इनकी खातर मजारा तो करनी मेल अब टे फ्रंटीर मेल हो जे शुकू चुकू शुकू सुनौ सक्पाल जी तो बोलो जस्पाल जी सस्रीया काल जी उगले लग जा पापे यारों के हम यार हैं वो तुझे कहते भूले तेरे थलबगार है सुनो सत्पाल जी तो बोलो जा सत्पाल जी सस्रिया काल जी जी खिर ख प मैं क्मारों के लाजे थेवार है और तेर के ये खिर्क भूल स्युम्यूट चिर के लारे भी recipes अरे देखो जरा ये मेरी चाल देखो मेरी चाल का है ये कमाल देखो है कमाल मेरा वे अरे मिसाल जेखो कभी रात कभी दिन कभी चांट कभी दूद अपने हजारो है रूप आए देखो जरा ये मेरी चाल देखो मेरी चाल का है ये कमाल देखो ओ हमारा काला जादू हर तरफ मशुहूर है प्यारे दिखा दे रात में सूरज तुझे और दिन में हम तारे समझे पापे ओ सुनो सत्पाल जी ओ बोनो जस्पाल जी ओ सस्रिया काल जी गल लग जा पापे यारों के हम यार है तुझे कैसे भूले तेरे तलबगार है ओई नाच वे करता है बोनो जाच वे और जंकित पारे या करता राचे अरे देखो जरा ओए बार बार देखो बार बार देखो वफादार देखो मेरी नीद मेरा चैन मेरी जान मेरा देखो सब कुछ तेरे पास है अई देखो जरा ओए बार बार देखो बार बार देखो वफादार देखो यही अर्मान लेके आज तेरे गर पे हम आए जो काटा सा खटकता है अरे मेरे दिल से निकल जाए ओए सद के जाओं ओए सुनो सद पाल जी बोलो जस पाल जी या सस्रिया काल जी अगल लग जा पापे यारों के हम यार है तुझे कैसे बूले तेरे तलबगार है तुनो सद पाल जी बोलो बोलो जस पाल जी या सस्रिया काल जी बोलो जी या बोलो जी या सस्स्रिया काल जी या जी या सद पाल जी कर दुम राजा जिसको आपने तवाइफ का बेटा बना दिया था चाचा जी इंस्पेक्टर विजय जो आप तक जिन्दा है कहां है खजाने का नक्षा जो तुमने मेरे लॉकेट से निकाला था कौन सा नक्षा कौन सा नक्षा मेरे पास नहीं कुछ वी शंकर शंकर हां दिवान सरदरी लाल का असली बेटा असली बेटा खजाने का अधनक्षा मिल गया शंकर बोल मेरे माबाप का है कुमीने मेरे माबाप का है शंकर जोड़े मेरे डैडी को परना लख्षा लाओ लाओ मंगे ताओ नहीं लाओ नहीं लाओ नहीं लाओ आप अस नक्षा की फट जाने की फिकर मत कीजिए सवाल ये है कि इस नक्षे का दूसरा आदा हिसा कहा है जब तक वह इसा नहीं मिल जाता खजाने का पता नहीं चल सकता और खजाने को हासल करने के लिए शंकर कर जिन्दा रहना बहुत जरूरी है तुम्हारा मतलब है कि खजाने का नक्षा जो दो हिस्सों में बटा हुआ था वो इसके दिमाग में है और अगर वो इसके दिमाग में है तो उसे हमें कागस पर उताना अच्छी तरह आता है ठाकर तुम्हें खजाना कभी नहीं मिलेगा चाहे तुम मेरी जान ले ला हूँ अरे नहीं जान तुम्हारी जान हम क्यों लेंगे तुम्हारी जान तो हमारे लिए बहुत कीमती है जान तो हम उसकी लेंगे जो हमारे लिए बेकार है तुम्हारा बाप और जान लेने से पहले हम तुम्हें बताएंगे कि हमारे जान किस स्टाइल से ली जाती है बताएं जुलियन अबल नक्षा देता है या मैं तेरे बाप को कुर्सी दूँ बिवा आप वो खजाने का नक्षा चाहिए ना मैं तिलवाता हूँ शंकर शंकर कोई खजाना जिंदगी से बढ़ा नहीं तु इन्हें नक्षा बना कर दे दें नहीं राजा तूने समझता मैं सब समझता हूं मुझससे पूछ माबाप की किमत क्या होती है मेरा दिल वो तड़ब जानता है जो माबाप के बिना महसूस होती है मेरे दोस मेरे तुम मैं आपसे कहता हूं कि खजाना ठाकु साब को दे दीजिए तुम राजकुमार हो राजकुमार नहीं दिवान साब बेटा कहीं बेटा अपनी वफदारी का इतना बड़ा बोज मेरी आत्मा पर मड़ डालिए कि बिना कुछ कहीं मैं पापी और मुझरिम बन जाओं चुड़ता हूं मैं मैं राजकुमार नहीं होने के नादे आपको हुक्म देता हूं थाकुर्स आपको खजाना दे दिजिए दे दिजिए खजाना थाकुर्स आपको थेके राखुर्स आप मैं नक्षा बना देता हूं आपको बनाओ लादेदर सुरज ये देख ये टेड़ी मिड़ी लकी रहें सीध है करोनों के खजानों को जाती है हाँ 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 दिवान जी नहीं जाएंगे ठाकूर यहां सुबूत है कि यह नक्षा खजाने तक जाता है और जब तक नहीं जाता तब तक दिव बंदो इन्टब को सूरज मैं जानता हूँ डेडी मुझे क्या करना है आप चाहिए है जलग नहीं जी हां मैं आज तक मैं नहीं मेरी मजबूरी आपकी नीष्टा का साथ देती रही मेरी बेबसी कटपुतली बनकर आपके इशारों पर नाशती रही लेकिन आज आज मैं आप सब को मौत का नाच न चाहूंगी अगर आपने इन सब को नहीं और नक्षा वापस नहीं किया तो आपका ये सूरज अभी दिन में ही डूप जाएगा नहीं नहीं चलो नहीं मेरे मेरे बेटे को मतमालो तुम्हें चाहिए तुम्हें नक्षा दे देता हूँ जलो यह तब्दार चाहिए टड़ी इस नाशने वाली को तो मैं न चाहूंग को के बाद़ आप पाद्स! चुलियन! जिल ला दो दो जोगिद आर ला झाल झाल शंकर तुम जाओ, दिवानजी को ठागुर स्टाप लेगा तुम जाओ जाओ झाल झाल जे रहाँ झार को ते जो है ये जो को जो हो ये है जो को जो है ये ये है बचे बचे दर बचेता हाँ कि ये, इसे कुमा हुआ ये? कि ये, गुमा हुआ इसको, चल चल हाँ सब नहीं, तुम लोग या ख्याल लखो, तिर्फ पांच आड़ी मेरे चाता हो कि ये, घ कि ये, इस ब लोग मेरे चाता हो, तुमा हुआ ये, टुमा हुआ ये, तुमा आड़े ऊड़ी हुआ इसका ये, तुमा हुआ ये, तुमा हांवे ये, तुमा ह दा COM हाँे, एसफे इसकाइफे.. ये, तुमे। kay... चाएफे. पासिक़्। किया? आहां, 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 ऐ, हम्हों, जो, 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 अरे देखाँ, आरे दुटना? क्याला, जब राइगा ने खुटाइब, क्याला, जब अच्छा बहुता है, है अज़ा, नहीं तुमारी तलाश कर रहा हूँ, तुम नहीं चुपए बाठे हो, मैं तुम सबको ले जाओंगा, तुम सबको एक काम करो जल्दी तो पेटिया खोलो हरे अब जल्दी हम लोग इतना खजाना लेकर क्या करेंगे यह खजाना मेरा है मेरा अकेले का इसको यहां से कोई नहीं ले जा सकता आप मायूस क्यों हो रहे हैं अरे दिवान जी आप तो यह नाम के हगदार हैं हम आपको यह नाम जरूर देंगे इस रिवालवर में एक गोली अभी और वाकी है आपकी मौत के लिए मौत तो अब तेरी होगी ठाकुर मैंने तुझे सिर्फ अंदर आने का रास्ता बताया है बाहर जाने का नहीं यह देख अब चला गोली खतम कर दे मुझे यह सारा ख़जाना तेरा है ना ले जा ले जा यह दर्वाजा नहीं खुलेगा ठाकुर जब तक मैं नहीं चाहूं अरे नहीं दीवाजी मैं आपको यह सारा ख़दाना नहीं आदा ख़दाना दे दुँगा यह सब आपको दे दूगा आप मसीर भार जाने का रस को बताई यह रास्ता तूने खुद चुना है और यहां के अब तेरे लिए सब रास्ते बंद हो चुके अरे नहीं दिवाणी तूने भी मेरे लिए सब रास्ते बंद किये तो 20 साल तक मुझे अंध्यरी कोट्री में भूका रखा अब तू भी अपनी भूक मिखा इन हीरों को खाकर इन मोटियों को चबा चबा कर यह करें हीरे खा पार जाने का रात तो पताता कि नहीं? बोल पताता कि नहीं? नहीं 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 बताएगा? बोल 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 खार लाता रचिने! खार डओे एचाएगा एरे चल! चाहएँ! चली बताशिक, चाहएँ! चलो अपने आदमियों से कहो कि बंदू के फेग दे बोल देख गो खाँ खाँ अपने खाँ अपने अरे छोड़ बंदो के जितनी चल्दी हो सके ख़दाना लेके चल अरे रखना जाड़ जाड़ उठा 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 अरे उठाना अरे तेरा तेरा तो जाड़ी कर छो, याड़िंग थै कि वरक देखना अर्ण बंद। जि ओज अिएूकीा करेंगे स्थैंगे सक्टांगाू कर समयुचां निएकी करदे। वड़ प्डिए यो जड़ा जड़ डाय जड़ा करे और अ जड़ा जड़ा है जड़ा करेक चर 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 चर! झाल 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 ले जाए सेथ लो राजकुमार समालो अपनी अमानत तुम्हारे दादा जी इसे गरिबों कि भलाई के लिए खर्च करना चाहते थे तो इससे मैं क्यों समालूँ आप इससे दादा जी की इच्छा पूरी कीजिए और मुझे अपनी इच्छा पूरी कने दी अरे बिट्री यह क्या कर रहे हैं देखा लक्ष्मी कैसा शुब दिन आ गया सब मिल गए इसने अच्छा शुब दिन तर तब आएगा जब हम अपने सब बंचों के शादे कराएं सच मा तेरी भी